हेलो गाइस, हाल फिलहाल में एक बहुत ही फेमस लेंडिंग कंपनी जो कि इंडिया में काफी फेमस एनबीएफसी है, उनके द्वारा एक एड कैंपेन रन कराया जा रहा है, जिसमें ये चीज बताया जा रहा है कि हम लोग आप लोगों के कार्ड प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट में दिया जा रहा है एंड इस कार्ड से आपको फाइनेंशियल फ्रीडम मिल सकता है। बट क्या वो कार्ड एक्चुअल में आपको फाइनेंशियल फ्रीडम देता है या नहीं, और क्या इसके एक्चुअल प्रोसेस है, एग्जैक्ट डिटेल्स आप लोगों को बताऊंगा, तो प्लीज वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले बात किया जाए यहाँ पर कार्ड का फीस का, या तो कार्ड में आपको कैसे प्रोसेस होता है। तो दोस्तों ये जो कार्ड है आप जैसे अप्लाई करते हो, अगर आप एलिजिबल होते हो तो आपको दिखाया जाता है कि आपको टेन थाउजेंड का या तो उससे अबव का कोई भी अमाउंट दिखाया जाता है कि इतना अमाउंट का आपको लिमिट मिला है। आप इसको अगर अवेल करना चाहते हो, अगर आपको टेन थाउजेंड का लिमिट दिया गया है तो आपको बताया जाता है कि आपको one ninety nine rupees plus GST pay करना है, जो कि टोटल होता है एटीन परसेंट जीएसटी मिलाकर लगभग टू थर्टी फाइव रुपीज के अप्रॉक्स एक महीने का। जी दोस्तों बिल्कुल एक महीने का, क्योंकि आप लोग में से जो लोग क्रेडिट कार्ड का यूज करते हो सोच सकते हैं कि सालाना चार्जेस होगा, क्योंकि क्रेडिट कार्ड आपसे एक साल में फोर नाइनटी नाइन या छह सौ सात सौ रुपए चार्ज करता है, बहुत सारे कार्ड फ्री में भी देता है। तो ऐसे में आपके माइंड में फ्री या तो फोर नाइनटी नाइन सालाना लग सकता है टू नाइनटी नाइन का चार्जेस। बट दोस्तों ऐसे नहीं, आपको हर महीने पे करना है। अब दोस्तों इस कार्ड का क्या काला सच्चाई है, इस कार्ड से आपको जो लिमिट दिया जा रहा है, क्या आपको अगर एक मोबाइल फोन परचेस करना है, लेट सपोज आपको दस हजार का लिमिट दिया जा रहा है, आपको एक फोन लेना है, तो आप सोच सकते हो कि मेरा इस रेंज में मैं एक स्मार्टफोन छोटा वाला ले सकता हूं जो कि सात आठ हजार रुपए के रेंज में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत पैसा ज्यादा जाएगा, मैं पे कर दूंगा। क्या आपको मिलेगा? आप अपना मोबाइल फोन परचेस कर सकते हो? जी दोस्तों बिल्कुल नहीं कर सकते हो, आप परचेस नहीं कर सकते हो, क्योंकि इस कार्ड के द्वारा आप लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है। कैसे? क्योंकि इस कार्ड में जो टेन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड का जो लिमिट आपको दिया जा रहा है वो जरा सा आप लोगों के पास एक लॉलीपॉप दिया जा रहा है। जी दोस्तों बिल्कुल एक लॉलीपॉप आप लोगों के हाथ में पकड़ाया जा रहा है। क्या वो लॉलीपॉप है? क्योंकि यहां पर टेन थाउजेंड का अगर आपको लिमिट दिया जा रहा है तो आप एक दिन में सिर्फ फाइव परसेंट इसका लिमिट ही इस्तेमाल कर सकते हो। सपोज आपका टेन थाउजेंड का लिमिट है, यानी आप सिर्फ और सिर्फ एक दिन में फाइव हंड्रेड रुपीज का ही यूटिलाइजेशन कर सकते हो। तो आप समझ सकते हो आज का डेट में अगर आप एक अच्छा शर्ट टी शर्ट खरीदने भी, भी जाते हो तो आपको पाँच सौ का रेंज में नहीं मिलता है। तो ऐसे में आपको टेन थाउजेंड का लॉलीपॉप देकर एक्चुअल में आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का ही शॉपिंग कर सकते हो, जो आपके लिए कोई काम का नहीं रहा। एंड इस कार्ड से ना आप पेटीएम में कैश अपलोड कर सकते हो, इस कार्ड से ना आप किसी तरह से अपना बैंक ट्रांसफर कर सकते हो। तो ऐसे में एक शॉपिंग के लिए कार्ड है एंड इस कार्ड का यूज आप नाइन्टी परसेंट केसेस में नहीं कर सकते हो। तो क्या एक कार्ड आपके लिए सही है और इसका चार्जेस, अगर चार्जेस के मैं बात करूं दोस्तों तो टू थर्टी फाइव रुपीज आप पे कर रहे हो, जहां पर आपको बताया जा रहा है आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट लगेगा इस कार्ड में। तो दोस्तों दो सौ पैंतीस रुपए जो आप पे कर रहे हो, यहाँ पे अगर आपको पाँच सौ रुपए डेली का लिमिट होता है, अगर आप 20 दिन तक यूटिलाइज करते हो तो आप दस हजार रुपए पूरा यूटिलाइज कर लेते हो। बट दोस्तों ऐसे नहीं है, क्योंकि इस कार्ड का एक कंडीशन और है। आज अगर आप कोई प्रोडक्ट परचेस करते हो 500 का, तो आज का डेट में ही आपको उसका 33.33% यानी तीन टाइम उसको तीन से डिवाइड कर दीजिए एंड एक ईएमआई आपको सेम डेट पर पे करना है। तो आप एक चीज समझिए, आपने तीन सौ रुपए का कोई प्रोडक्ट खरीद लिया तो आज ही आपको सौ रुपए कार्ड में पे करना है। अगर आप नहीं पे करेंगे अगला दिन उतना आपका लिमिट से ब्लॉक हो जाएगा। सपोज आपका पांच सौ रुपए का डेली लिमिट है तो आपको सौ रुपए कम करके चार सौ का लिमिट दिया जाएगा। तो ऐसे में आप अपना कार्ड को यूज नहीं कर पाएंगे पूरा अमाउंट के लिए। तो ऐसे में अगर आप टोटल रोज अगर 500 का शॉपिंग करते हो अगला 20 दिन तक एंड डेली अगर 167 रुपीज करके आप पे करते हो तो आप लगभग एक महीने में अपना क्रेडिट लिमिट का 6660 रुपए यूटिलाइज कर पाते हो। बाकी तीन हजार तीन सौ चालीस रुपए अप्रोक्सीमेटली आप इस कंपनी को अपना अमाउंट पे कर देते हो ऑलरेडी। तो ऐसे में आपका जेब से तीन हजार तीन सौ चालीस रुपए ऑलरेडी सेम डेट पर ही पे कर करके आपने इतना ईएमआई अपने इस ब्रांड को पे कर दिया। तो ऐसे में इस कार्ड से क्या फायदा और कितना इंटरेस्ट जा रहा है? तो दोस्तों छह हजार छह सौ साठ रुपए एक महीने का खर्चा मैक्सिमम आप कर सकते हो सपोज। तो इतना अमाउंट के लिए अगर आप खर्चा करते हो तो आपको कितना रुपए चार्जेस लग रहा है? टू नाइनटी नाइन रुपीज, जो कि मैं जीएसटी को हटा के बता रहा हूं, जीएसटी इसमें इंक्लूड नहीं कर रहा हूं क्योंकि जीएसटी कंपनी के पास नहीं जाता है। तो टू नाइनटी नाइन रुपीज आपको चार्जेस लग रहा है सिर्फ और सिर्फ छह हजार छह सौ साठ रुपए के ऊपर, जिसका कैलकुलेशन अगर आप एक महीने का हिसाब से करो तो अप्रोक्सीमेटली लगभग तीन परसेंट के आसपास चार्जेस आता है। अगर इसका एनुअल यानी 12 मंथ्स के हिसाब से कैलकुलेट किया जाए तो लगभग 36% इंटरेस्ट इस कार्ड पर आपको लग रहा है। कंपनी को आप बोलोगे आप तो मेरे से इंटरेस्ट ले रहे हो, ये लोग आपको क्या बोलेंगे, नहीं सर इंटरेस्ट नहीं ले रहे, वो हम आपसे आपका क्रेडिट लिमिट असाइन करने का फीस ले रहे हैं। तो भाई क्रेडिट लिमिट असाइन करने का फीस या इंटरेस्ट में क्या फर्क है? अगर आप मेरे से 299 का एक महीने का चार्ज ले रहे हो, दैट्स मीन उसके अंदर आप अपना इंटरेस्ट को ऑलरेडी इंक्लूड कर लिया है और फिर आप ये चीज कह रहे हो कि नहीं सर ये तो हम कोई इंटरेस्ट आपसे ले ही नहीं रहे। ये इसका मतलब क्या है, हम लोगों को एक तरह से बेवकूफ बनाया जा रहा है। ये जो कार्ड है जरा सा एक फेक कार्ड है, ये जो कार्ड है लोगों को पागल बनाने का चीज है, आपसे पैसा वसूलने का एक बहुत ही बढ़िया तरीका निकाला गया है कोई भी एक इंडियन एनबीएफसी के द्वारा, जिन्होंने फ्रीडम के नाम पर लोगों को ज्यादा से ज्यादा हद तक परेशान कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप गलती से इनका कार्ड का पेमेंट मिस कर दो तो इनका एजेंट आपके घर पे बैठ जाएंगे, आपको अलग-अलग तरह से हैरेस किया जाएगा, आपके पास लीगल नोटिसेस, अलग-अलग कंसिक्वेंसेस होएगा।
बट दोस्तों इतना ज़्यादा चार्ज आप लोगों से लिया जा रहा है, 36% चार्ज लेकर एक एड कैंपेन चलाया जा रहा है कि हम आपसे 0% चार्ज लेते हैं। तो दोस्तों जरा सारे झूठ है, ऐसे किसी भी कार्ड का, ऐसे किसी भी फाइनेंशियल कंपनी का जो है बहका वाला वीडियो को देखकर इस कार्ड का अप्लाई मत कर देना। अगर आप लेते हो सोच समझ कर लेना, क्योंकि आपके लिए जो है प्रॉफिट से ज़्यादा घाटा हो सकता है। तो दोस्तों एक अपडेट था जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेरा ख्याल से आप लोगों को सतर्क रहना चाहिए। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि इससे अगला आने वाला वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।